गुड इवनिंग। हमारे YouTube channel make learning और passion में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग चित्र में देख रहे हैं, हमारी सीरीज भारत के इतिहास को जानो सीरीज में आज हम आपको पार्ट तीन कक्षा आठ के हमारे जो इतिहास और नागरिक जीवन की जो पुस्तक है उसमें हम आज आपको भारत पार्ट तीन में भारत में कंपनी राज्य का विस्तार, जो कि इस पार्ट का नाम है, को पढ़ाएँगे। और हम आपको दावा करते हैं वीडियो हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। चूँकि कुछ लोग कहते हैं ये एकेडमिक है, तो ये एकेडमिक के साथ साथ कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप एक बार वीडियो के कुछ पॉइंट्स देखिए, आप निश्चित ही जान जाएँगे कि इस वीडियो में कुछ ना कुछ हम आपके लिए नया लेकर के आए हैं और ऐसे ऐसे पॉइंट्स हम आपको डिस्कस करेंगे जो कि आपको सामान्य पुस्तकों में नहीं मिलते हैं और ये अधिकतर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और विभिन्न तरीकों से पूछे जाते हैं ताकि आपको उलझाया जा सके। किंतु आपके पास अगर बेसिक नॉलेज है, यानी आपने हमारा वीडियो देखा है, तो आप आसानी से उस पॉइंट को क्लियर कर सकते हैं और उसका सही जवाब भी देने में समर्थ हो सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। पार्ट तीन, भारत में कंपनी राज्य का विस्तार। जैसे कि आप देख रहे हैं, इसमें आपको प्रश्न उत्तर भी बताए जाएँगे। उससे पहले हमने आपको यूरोपियों का भारत में आगमन ये बताया था। इसके साथ साथ हमने आपको एक ट्रिक भी बताई थी, P D A D F. P D A D F सबसे पहले पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी, अंग्रेज, पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी और, और <clears throat> डेनिश, सबसे लास्ट में स्वीडिश बताया था आपको। एक एक क्वेश्चन भी पूछा गया था केबीसी में, सबसे अंत में कौन आया था, तो लोगों को ध्यान नहीं था, चूँकि सबसे बाद में सत्रह में आए थे कौन, <clears throat> स्वीडिश, जो स्वीडन के रहने वाले थे, लेकिन वह अधिक प्रभाव नहीं जो दिखा सके और चले गए। अंत में, सबसे अंत में जाने वाले थे अंग्रेज उन्नीस सौ सैंतालीस में। और आपको पता होगा अंग्रेजों के बाद कौन गया था, पुर्तगाली। कहाँ से? गोवा से, क्योंकि 1960 में गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। तो <clears throat> ये सब इतिहास में गहराई वाली बातें हैं जो कि हम आपको पहले एकेडमिक से कॉम्पिटिटिव की ओर, यानी कि सरल से कठिन की ओर ले चलेंगे। वीडियो अच्छा लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। ये है हमारा भारत में कंपनी राज्य का विस्तार। भारत में कंपनी राज्य का विस्तार। जिस समय अंग्रेज भारत के उत्तर पूर्वी भाग में अपने साम्राज्य का विस्तार कर रहे थे, उसी समय दक्षिण भारत के मैसूर, हैदराबाद तथा मराठा राज्य के शासक अपनी आपसी युद्ध में व्यस्त थे, क्योंकि दक्षिण का, कहते हैं कि दक्षिण का भारत से बहुत घनिष्ठ संबंध रहा है। चूँकि उत्तर और दक्षिण भारत के दो ध्रुव रहे हैं और इन दोनों पर समान रूप से शासन करना ही शासक की असली परीक्षा हुआ करती थी। और इसमें अंग्रेज़ों ने कैसे सफलता पाई, ये भी यहाँ पर बताया जा रहा है। इस पार्ट में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि दक्षिण में जैसे आपको विजयनगर और बहमनी साम्राज्य बताए गए थे, चोल, चेर, पांड्य, ये हमेशा से ही उत्तर भारत के शासकों के लिए सिरदर्द रहे हैं कि किस प्रकार उत्तर से दक्षिण के राज्यों तक शासन किया जाए। क्योंकि अंग्रेज़ों ने अपना राज्य पूरे भारत में फैलाया था तो अब हम यहाँ पर ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से अंग्रेज़ उत्तर से दक्षिण तक के सारे भारत को नियंत्रित करने में सफल हुए। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। देश के शासक यानी दक्षिण के जो शासक थे, हैदराबाद, मसूर और मराठा, सीमा के आप विस्तार उत्तराधिकार के लिए आपस में संघर्षरत थे। जो राजा या शासक अपने को कमज़ोर समझते थे, वे अंग्रेज़ों की शरण में चले जाते थे। जो सहायक अंग्रेज़ों से मदद मांगने के लिए जाते, उन्हें अंग्रेज़ सैनिक मदद तो देते, अंग्रेज़ बदले में उस व्यक्ति से जीते हुए राज्य का कुछ भाग व अन्य रियायतें ले लेते थे, क्योंकि उनको रियायतें चाहिए होती थी, और या फिर कभी-कभी वो कुछ राज्य का हिस्सा ही ले लेते थे और अंत में भारतीय शासक अंग्रेज़ों के हाथ की कठपुतली बनकर रह जाते थे। अंग्रेज़ लगभग नब्बे वर्षों में सत्रह सौ चौंसठ से अठारह सौ छप्पन, सत्रह सौ चौंसठ याद कीजिए, बक्सर का जो युद्ध हुआ था सबसे पहला प्लासी का सत्रह सत्तावन, उसका हमने पिछली वीडियो में आपको बताया है। ये प्लासी, बक्सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध हुए हैं। भारत के अधिकांश हिस्से पर राज करने लगे थे। सोचिए और बताइए, ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे भारत व्यापार करने आई थी, कैसे इतने बड़े देश पर अपना अधिकार राज्य बढ़ा सकी। आगे हम चलते हैं। अंग्रेजों ने विभिन्न नीतियों के अंतर्गत, जैसे देखिए यहाँ पर कुछ नीतियाँ बताई गई हैं, विभिन्न नीतियाँ जैसे वेलेजली की सहायक संधि, डलहौजी की विलय नीति और कुशासन का आरोप लगाकर राज्य हड़पना, युद्ध में पराजित करके शासकों से लाखों रुपए वार्षिक लेना व फूट डालो और राज करो, डिवाइड एंड रूल जैसी कूटनीतियों के जरिए भारत के राज्यों को कंपनी राज्य में मिला लिया। देखिए, जो हारता है वो तो अधीन हो ही गया, और जो जीता है उससे भी शुल्क लिया, सेना का रखरखाव का शुल्क लिया, उनसे राज्यों में रियायतें ली, अपने व्यापार के लिए छूट पाई। इस तरह से दोनों से ही वो बराबर लाभ लेते थे, और असली लाभ न जीते हुए को न हारे हुए को, असली लाभ होता था कंपनी को। और यह उनकी नीति थी डिवाइड एंड रूल, कूटनीति कह सकते हैं इसको, नीति नहीं कह सकते हैं हम लोग।
अब आती है, बात करते हैं मैसूर की। आपने टीपू सुल्तान का नाम सुना होगा अपने इतिहास में। टीपू सुल्तान के पिताजी थे हैदर अली, ये मैसूर राज्य के संस्थापक। देखिए विजयनगर, विजयनगर हमने आपको बताया दक्षिण का एक राज्य था विजयनगर और बहमनी। सबसे पहले बहमनी पड़ता था हसन शाह और विजयनगर, ये जो थे <clears throat> विजयनगर की स्थापना आपको पता होगी बंधुओं ने की थी, हरिहर और बुक्का ने। विजयनगर साम्राज्य के पतन के पश्चात से ही मैसूर राज्य में अपनी स्वाधीनता को बनाए रखा। अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में हैदर अली ने मैसूर की सेना में एक साधारण अधिकारी के रूप में कार्य किया और शीघ्र ही वह अपनी कुशाग्र बुद्धि द्वारा सेना में सर्वोच्च पद तक पहुँच गया। ऐसा ही एक शासक का और नाम आता है शेरशाह का, वो भी सैनिक था और शासक बना। सत्रह सौ इकसठ ईस्वी के में उसने मैसूर राज्य पर अपना अधिकार कर लिया। उसने बिदनूर, सूदा, सेदा, कन्नड़ और मालाबार के इलाकों को जीत लिया। मालाबार की जीत से हैदर अली की सत्ता का समुद्र तट तक विस्तार हो गया। आप पता होगा मालाबार तट, कर्नाटक का जो समुद्री तट है उसको मालाबार तट कहते हैं। इससे अंग्रेजों का आशंकित होना स्वाभाविक था। दोनों के मध्य संघर्ष अवश्य संभावी हो गया था। अतः सत्रह सौ सड़सठ और सत्रह सौ निन्यानवे के मध्य मैसूर और अंग्रेजों में चार युद्ध हुए। देखिए कौन कौन से चार युद्ध। पहला जो युद्ध हुआ आंग्ल मैसूर युद्ध प्रथम। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध था सन सत्रह सौ सड़सठ में सत्रह सौ उनहत्तर, दो वर्ष तक चला। हैदर अली को आगे बढ़ने से रोकने के लिए अंग्रेजों ने हैदर अली के विरुद्ध निजाम, मराठों और कर्नाटक के नवाब का एक सम्मिलित मोर्चा बनाया, किंतु हैदर अली विचलित नहीं हुआ। उसने मराठों को धन देकर तथा निजाम को प्रदेश का प्रलोभन देकर अपनी ओर मिला लिया। इसके पश्चात उसने कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया। डेढ़ वर्ष तक युद्ध होता रहा। हैदर अली ने मद्रास, चेन्नई को घेर लिया और 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को हैदर अली तथा अंग्रेजों के मध्य संधि हो गई। इस संधि के द्वारा संधि के द्वारा जीते हुए प्रदेशों को एक दूसरे को लौटा दिया गया तथा विपत्ति में एक दूसरे की सहायता करने का वचन भी दिया गया। ये था प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का परिणाम। ये एक संधि के द्वारा समाप्त हुआ। जो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ सत्रह सौ सड़सठ में सत्रह सौ उनहत्तर। अब आते हैं, ये आप जो मानचित्र देख रहे हैं, इस मानचित्र में आपको देखिए यहाँ पर मराठा राज, फारसी और परवर्ती मुगल साम्राज्य, ये अलग अलग नक्शे दिखाए गए हैं। ये आपका इधर देखो, ये आपका बड़ा सा है जो मराठा राज्य है उस समय का, और ये जो है आपका परवर्ती मुगल साम्राज्य है जो सफ़ेद में है, और जो तिरछी लाइनों में दिखाया गया है आपको, ये बहुत ही छोटा सा दिया गया है। ये फारसी फारसी सीमा थी, ये फारस की जो आप देख रहे हैं काबुल, कांधार, अफगानिस्तान, ये सब दिया गया है एरिया। तो ये फारसी प्रांत था। यहाँ पर दो ही मुख्य दिखाए जा रहे हैं, मराठा और परवर्ती मुगल शासक। परवर्ती मतलब उत्तर मुगल काल, यानी कि औरंगजेब के बाद के शासक थे, उनको परवर्ती मुगल काल के रूप में जाना जाता है। देखिए यहाँ पर फिर देख रहे हैं टीपू सुल्तान का, तो यहाँ पर जैसे ही हमारा विषय चल रहा था आंग्ल मैसूर, तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध अंग्रेजों में और हैदर अली के मध्य हुआ था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी में हुआ था, इसमें भी हैदर अली ने ही हैदर अली से ही हुआ था ये युद्ध। 1771 में मराठों ने हैदर अली पर आक्रमण कर दिया, परंतु सत्रह सौ उनहत्तर में हैदर अली व अंग्रेज़ों के मध्य हुई संधि के अनुसार अंग्रेज़ों ने हैदर अली की सहायता नहीं की। इससे हैदर अली ने निज़ाम तथा मराठों से मिलकर अंग्रेज़ों के विरुद्ध एक संयुक्त मोर्चा बनाया और 1780 में हैदर अली ने कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया था। कर्नल बेली के अधीन अंग्रेज़ी सेना को पराजित करके अर्काट अर्काट जीत लिया। इसी बीच अंग्रेज़ों ने निज़ाम तथा मराठों को हैदर अली से अलग कर दिया। अंग्रेज़ों ने अपनी राजनीति बनाई और हैदर अली ने इस स्थिति का सामना किया, परंतु सत्रह सौ इक्यासी में वह पराजित हो गया, यानी 1780 से स्टार्ट हुआ, सत्रह सौ चौरासी की द्वितीय चला, लेकिन इसमें हैदर अली की हार हो गई और सत्रह सौ बयासी में हैदर अली ने फिर से अंग्रेज़ों को बुरी तरह हराया और 6 दिसंबर सत्रह सौ बयासी को हैदर अली की मृत्यु हो गई और हैदर अली की मृत्यु के पश्चात उसका पुत्र टीपू सुल्तान ने राज्य का उत्तरदायित्व संभाला। टीपू ने एक वर्ष तक युद्ध जारी रखा। अंत में दोनों पक्षों में मात्र मार्च सत्रह सौ चौरासी में मैंगलोर की संधि हुई और दोनों ने एक दूसरे के जीते हुए प्रांत लौटा दिए। जो प्रथम युद्ध में भी हुआ था वही द्वितीय युद्ध में भी हुआ। यह सत्रह सौ चौरासी में जो संधि हुई थी, क्योंकि इसमें हैदर अली की मृत्यु हो गई थी और उसका पुत्र ने मोर्चा संभाल लिया था। अब जो तृतीय युद्ध हुआ था वो 1790 से लेकर बानवे तक चला। अंग्रेज़ों का मैसूर के विरुद्ध तीसरा टकराव 1790 ईस्वी में हुआ था। टीपू <coughs> कोचीन रियासत को अपने अधीन मानता था। त्रावणकोर के महाराजा ने डचों से कोचीन रियासत में चेकोटे तथा कगानूर मोल लेने का प्रयत्न किया, जिसके कारण टीपू ने आक्रमण कर दिया। अंग्रेज़ों ने त्रावणकोर के राजा के पक्ष में टीपू पर आक्रमण कर दिया, क्योंकि उनको तो मौका चाहिए था। विलय नीति और सहायक नीति, यहाँ पर सहायक नीति का भी प्रयोग किया गया। अंग्रेजी सेना वेल्लोर तथा अंबूर से होती हुई बेंगलोर तक पहुँच गई थी और उसने मार्च सत्रह सौ इक्यानवे में जीत लिया। अंग्रेजी सेना श्रीरंगपट्टम तक पहुँच गई। अंग्रेजों ने कोयम्बटूर भी जीत लिया, परंतु शीघ्र ही वे उस पुनः उससे हाथ से खो बैठे। मराठा तथा निजाम की सहायता से उन्होंने पुनः श्रीरंगपट्टम की ओर चढ़ाई की। टीपू ने इसका कड़ा विरोध किया। जब टीपू ने देखा कि युद्ध जारी रखना असंभव है तो सत्रह सौ बानवे में श्रीरंगपट्टम की संधि कर ली। तीसरे युद्ध भी संधि के साथ ही समाप्त हुआ। इस संधि के अनुसार उसे अपने राज्य का आधा भाग अंग्रेजों तथा उनके साथियों को देना पड़ा। इसके अंतर्गत अंग्रेजों को बारामहल, डिंडीगुल तथा मालाबार मिला। मालाबार तो प्रमुख राज्य क्षेत्र था, इससे बहुत अच्छी आर्थिक स्थिति, आर्थिक लाभ होता था। टीपू को तीन करोड़ रुपया युद्ध क्षति के रूप में भी देना पड़ा। युद्ध के इस दौर में टीपू की बहुत क्षति हुई। वह अपने राज्य को पूर्णतः समाप्त होने से बहुत कठिनाई से ही बचा पाया। अंतिम युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे, अठारहवीं शताब्दी का अंत था।
तो <clears throat> क्या हुआ? सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली आया, जो एक साम्राज्यवादी गवर्नर जनरल था। लॉर्ड वेलेजली ने देसी राजाओं को अपने अधीन करने की योजना बनाई और उसी की योजना को सहायक संधि कहा जाता है। अंग्रेज़ी इतिहास में सहायक संधि का बहुत बड़ा महत्व देखिए यहाँ पर ये है वेलेजली। रेजिडेंट का भ्रमण करते हुए सहायक संधि वेलेजली ने बनाई थी, पहला प्रश्न आपका आता है। और सहायक संधि का विषय क्या था, ये आप समझ लीजिए यहाँ पर। सहायक संधि के अंतर्गत देसी राजाओं पर यह दबाव डाला गया कि वे अंग्रेज़ों के संरक्षण में आ जाएँ, उसके बदले में अंग्रेज़ी राज्य उनकी आंतरिक सुरक्षा एवं बाह्य शक्तियों से रक्षा करने का उत्तरदायित्व अपने ऊपर लेंगे। इस संधि को स्वीकार करने वाले शासकों को कंपनी का आधिपत्य स्वीकार करना था। इन शासकों को अपने खर्चे पर अंग्रेज़ी सेना की एक टुकड़ी रखनी पड़ती थी। खर्च वहन न कर पाने की स्थिति में अपने राज्य का कुछ भाग कंपनी को देना पड़ता था। कंपनी की अनुमति के बिना किसी से भी युद्ध अथवा संधि करने का अधिकार नहीं था। उन्होंने अपनी राजधानी में कंपनी सरकार का रेजिडेंट रखना पड़ता था तो जो राज्य पर निगरानी रखता था। इस नीति के अंतर्गत अंग्रेज़ों ने मैसूर, तंजौर, सूरत, कर्नाटक तथा हैदराबाद पर कब्जा कर लिया था। ये रेजिडेंट का भ्रमण करते हुए। वेलेजली ने यह निश्चय किया कि या तो टीपू का अस्तित्व पूर्णतः समाप्त कर दिया जाए अथवा उसे अपने अधीन बना लिया जाए। इसके लिए उसने टीपू सुल्तान पर यह दोष लगाया कि वह निज़ाम तथा मराठों के साथ मिलकर अंग्रेज़ों के विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है और विभिन्न देशों से मिलकर अंग्रेज़ों के विरुद्ध व्यवहार कर रहा है। ये सभी आरोप उसके के उद्देश्य पूर्ति के लिए पर्याप्त थे। सत्रह सौ निन्यानवे में उसने टीपू के विरुद्ध अभियान आरंभ कर दिया और मई सत्रह सौ निन्यानवे को अंग्रेज़ों ने श्रीरंगपट्टम का दुर्ग जीत लिया और टीपू बहादुरी के साथ लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हुआ और मैसूर पर अंग्रेज़ों का आधिपत्य स्थापित हो गया। चूँकि आपको पता होना चाहिए, टीपू ने नौसेना का निर्माण किया था और वह फ्रेंच, फ्रेंचोबियन क्लब का सदस्य भी था। उसने यूरोपीय देशों से संबंध बनाने प्रारंभ कर दिए थे कि मैं जानता था कि कांटे से कांटा निकल सकता है। तो टीपू सुल्तान एक पहला ऐसा भारतीय शासक था जिसने यूरोपीय कंपनियों की फ्रैंकोबिन क्लब की सदस्यता ली थी ताकि यूरोपियों, अन्य यूरोपीय देशों से संबंध बनाए जा सके और इनकी रणनीतियों को समझा जा सके। दक्षिण भारत के इतिहास में टीपू का महत्वपूर्ण स्थान था। उसने अपनी वीरता तथा साहस तथा आत्माभिमान के लिए किसी कभी नहीं छोड़ा और वेलेजली की सहायक संधि का निमंत्रण अस्वीकार कर दिया। उसकी एक प्रिय उक्ति थी कि शेर की तरह एक दिन जीना बेहतर है, लेकिन भेड़ की तरह लंबी ज़िंदगी जीना अच्छा नहीं। उस उक्ति का पालन करते हुए वह श्रीरंगपट्टम के द्वार पर लड़ता हुआ वीरगति को प्राप्त हुआ। अब आता है मराठों से संघर्ष।
चूँकि उन्होंने <clears throat> Mysore तो जीत लिया, लेकिन मराठों को भी नहीं छोड़ा, क्योंकि मराठों ने उनके शासन के आधिपत्य के निर्माण में उनकी सहायता की। वो समझते थे कि हम सुरक्षित हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अंत में मराठों से भी अंग्रेज़ों का संघर्ष हुआ। देखिए, मुगल साम्राज्य की पतनावस्था में मुगलों की केंद्रीय सत्ता निर्बल तथा प्रभावहीन हो चली थी। उधर मराठा संघ, जिसमें नागपुर के भोंसले, बड़ौदा के गायकवाड़, ये गुजरात में जो पड़ता है, और इंदौर के होलकर तथा ग्वालियर के सिंधिया, जो आज भी ये घराना जीवित है, वे तथा उनका प्रमुख पेशवा होता था। वे ने उत्तर भारत की ओर अपना प्रभाव विस्तृत कर लिया था, परंतु अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली ने जो भारत पर अधिकार करना चाहता था, मराठा संघ की सेनाओं को सन सत्रह सौ इकसठ के पानीपत के तृतीय युद्ध में पराजित किया, जिसमें मराठा शक्ति बहुत ही क्षीण हो गई थी। पानीपत के तीन युद्ध हुए थे, सत्रह सौ छब्बीस, सत्रह सौ सत्तावन और सत्रह सौ इकसठ। ये आप पानीपत के तीनों युद्ध थे। तीसरे पानीपत के युद्ध में मराठा और अहमद शाह अब्दाली अफगान शासक के युद्ध हुए और ये तीनों युद्ध इतिहास में बहुत ही निर्णायक हैं। मराठों के प्रमुख नेताओं का ध्यान अब पुणे की ओर केंद्रित होने लगा और पेशवा प्रधानमंत्री पद पाने के लिए उनमें आपसी होड़ होने लगी। ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हो गईं कि अंग्रेज़ों को मराठा सरदारों के आपसी कलह का लाभ उठाने का अवसर मिल गया। गए मराठे भी गए। अब सन सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पेशवा माधव राव की मृत्यु के बाद उसका भाई नारायण राव पेशवा बना, परंतु उसका चाचा रघुनाथ राव पेशवा बनना चाहता था। उसने पद की लालसा में नारायण राव का वध करवा दिया और उसके इस कार्य से मनारा मराठे नाराज़ हो गए और नारायण राव के नवजात पुत्र को पेशवा की गद्दी पर बैठा दिया। उसकी सुरक्षा और शासन संचालन के लिए नाना फड़नवीस की देखरेख में एक संरक्षण परिषद का गठन किया। रघुनाथ राव अंग्रेज़ों की शरण में चला गया और उसने अंग्रेज़ों से सहायता मांगी। वे इसके लिए ही तैयार बैठे थे। अंग्रेज़ों और मराठों के बीच प्रथम मराठा युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर बयासी में हुआ तो सात वर्षों तक चला, किंतु नाना फड़नवीस के कुशल नेतृत्व तथा मराठों की सैन्य शक्ति के आगे अंग्रेज़ों को अधिक सफलता न मिल सकी। अंत में सालवाई नामक स्थान पर सत्रह सौ बयासी में दोनों पक्षों के बीच संधि हो गई। इसके अनुसार नारायण राव के नवजात पुत्र को पेशवा स्वीकार कर लिया गया। सन 1800 में फड़नवीस की मृत्यु हो गई और मराठों पर आपसी संघर्ष के बादल मंडराने लगे। मराठों ने वेलेजली की सहायक संधि को अपने से अपने को दूर रखा, किंतु नाना फड़नवीस की मृत्यु के बाद सिंधिया, होलकर और पेशवा बाजीराव द्वितीय में प्रमुख शक्ति बनने के लिए आपस में संघर्ष प्रारंभ हो गया। होलकर ने पेशवा बाजीराव द्वितीय तथा सिंधिया की सेनाओं को पराजित कर दिया, पूना पर अधिकार कर लिया। पेशवा बाजीराव द्वितीय ने भागकर अंग्रेज़ों की शरण ली। अंग्रेज़ों ने सहर्ष पेशवा की सहायता स्वीकार किया और सहायता देने के लिए पूर्व अंग्रेज़ों ने सहायक संधि स्वीकार करने को बाध्य किया। परिणाम स्वरूप पेशवा का एकाधिकार समाप्त हो गया, परंतु भोसले तथा सिंधिया को यह अपमान सहन नहीं हुआ और उन्होंने लॉर्ड वेलेजली के विरुद्ध द्वितीय मराठा युद्ध 1803 की घोषणा कर दी, जिससे अंग्रेज़ों की जीत हुई और अंग्रेज़ों ने उन्हें बंदी बना लिया। 1803 में ये रहे आप चित्र देख रहे हैं नाना साहब का। अपमानजनक संधि करने के लिए विवश कर दिया। सिंधिया को अंग्रेज़ों के साथ सुरजी अजनगांव संधि तथा भोसले को अंग्रेज़ों के साथ देवगांव की संधि करनी पड़ी और संधि के तहत दोनों मराठा सरदारों को अपने राज्य का काफ़ी हिस्सा अंग्रेज़ों को देना पड़ा और उन्होंने अपने राज्यों में अंग्रेज़ रेजिडेंट रखना स्वीकार कर लिया। मराठे भी खत्म। इसके पश्चात कंपनी ने होलकर के विरुद्ध तृतीय मराठा युद्ध 1804-1805 में छेड़ दिया, जिससे अंग्रेज़ सफल रहे और दोनों के बीच राजपुर घाट 1806 की संधि हो गई। यद्यपि मराठों की शक्ति कमज़ोर हो गई थी, फिर भी अंग्रेज़ों से लोहा लेने के लिए संयुक्त मोर्चा बनाने को तैयार थे। पेशवा बाजीराव द्वितीय ने पूना स्थित अंग्रेज़ रेजिडेंट तथा नागपुर स्थित रेजिडेंसी पर आक्रमण कर दिया। यह मराठों और अंग्रेज़ों के बीच अंतिम युद्ध था, जो चतुर्थ मराठा युद्ध 1817 ईस्वी के नाम से प्रसिद्ध है। इस युद्ध में मराठों की सम्मिलित सेना अंग्रेज़ी सेना से हार गई। सिंधिया और होलकर के अधीन राजपुताना राज्य अंग्रेज़ी राज्यों के अधीन हो गए। जो राज्य पूर्णतया अंग्रेज़ी शासन के अंतर्गत नहीं थे, वे भी अप्रत्यक्ष रूप से उनके नियंत्रण में थे। बाजीराव द्वितीय का पूना प्रदेश अंग्रेज़ी राज्य में विलय कर लिया गया। अंग्रेज़ों ने पेशवा के पद को ही समाप्त कर दिया। बाजीराव द्वितीय को आठ लाख रुपए वार्षिक पेंशन पर कानपुर के निकट बिठूर भेज दिया गया। और अब आते हैं डलहौजी की विलय नीति पर। वेलेजली की सहायक संधि और उनकी फूफा, उनसे बड़े महाराज निकले डलहौजी, उन्होंने नई नीति बना दी, उसका नाम था विलय नीति। हुआ क्या देखिए, सहायक संधि नीति द्वारा जिस तरह वेलेजली ने भारत के अनेक राजाओं को अपने नियंत्रण में कर लिया था, उसी प्रकार लॉर्ड डलहौजी ने भी राज्यों को हड़पने की एक नीति अपनाई। इस नीति के अंतर्गत उसने यह नियम घोषित किया कि भारत के जिन जिन राज्यों के कोई पुत्र न हो, वे अंग्रेज़ों की अनुमति के बिना किसी को गोद नहीं ले सकते। नया नियम। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार प्रत्येक संतानहीन व्यक्ति को गोद लेने का अधिकार प्राप्त है, परंतु डलहौजी ने अंग्रेज़ी राज्य के अधीन संतानहीन भारतीय नरेश को गोद लेने का अधिकार निषेध कर दिया। इस नीति के अंतर्गत सतारा, नागपुर, उदयपुर, जैतपुर, बघाट, संबलपुर तथा झांसी के राज्यों को अंग्रेज़ी राज्य में मिला लिया गया। डलहौजी ने यह भी नीति अपनाई कि भारतीय नरेशों को दी जाने वाली पेंशन तथा उपाधियाँ से भी वंचित कर दिया जाए। कर्नाटक के नवाब और तंजौर के राजा तथा नाना साहब की पेंशन और उपाधियाँ समाप्त की गई। आइए हम तालिका में अन्य भारतीय शासकों के साथ अंग्रेज़ों के हुए युद्धों और उनके परिणामों के बारे में जानेंगे। तो वीडियो बड़ा होने की वजह से हम ये सब जानकारी आपको अगले वीडियो में देंगे। चैनल वीडियो अच्छा लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।